यूपी में गंगा, गोम्ती और घागरा नदी का जलस्तर लगातार बढ़ रहा है। प्रशासनिक और सरकारी स्तर पर राहत और बचाव कार्य तेजी से चल रहा है। गंगा का जलस्तर रोजाना बढ़ रहा है और जलस्तर 113 सेंटी मीटर को क्रॉस कर चुका है। ऐसे में कट्री के दो दर्जन से अधिक गाउं कभी भी बाड से प्रभावित हो सकते हैं। इसको लेकर जिला प्रशासन अलर्ट है, बार चौकियों में तैनात पुलिस कर्मी भी लगातार गाउं में इडिक्षन कर रहे हैं। वहीं पुलिस अफसरों ने वाट्सैप ग्रूप बना कर ग्रामीडों को जोड़ा है और हर 12 घंटे में अपनी रिपोर्ट अपडेट कर रहे हैं। पुलिस ने गंगा किनारे की गाउं में रह रहे हैं, ग्रामीडों को सावधान रहने के लिए कहा है। अलेट मूड में आकत और हमारे खाना प्रबारी चोकी इन्चाट सभी वहां के ग्रामीड चेत्व के परधान ओं वहां के सम्राथ लोगों के डच में लगातार के संपर्घ में आज मेरे दोरा लगभग साथ आप गाउं में जाके लोगों को अलेट किया गया उनको जागर प्रिशासनिक अधिकारियों ने गाउं में अनॉस्मेंट भी शुरू कर दिये इस वक नीज इटिंग पर एक नाव पर है यह दमनी पुरुवा चैन पुरुवा लदुवा खेडा ऐसे तमाम गाउं के चोड़ तक पारिया और रोज लगण अधिकारियों ने पहनी नजर बनाए रहे कि अब अगर पानी और बढ़ता है तो वह पुलिस को सूचना दे ताकि ग्रामीनों को एलेट किया जा सके और उन्हें स्ट्रक्षिस ताथ पर पहुंचा लिए कि व्यवस्ता की जा सके उन्हाओ में भी बार का खत्रा मंड रहा है उन्हाओ में समय गंगा का जलसर खत्रे के निशान के पास पहुंच चुका है शुकला गंज में गंगा का चेतावनी बिंदू 112 मीटर है जबकि खत्रे का निक्षान 113 मीटर है जैसे जैसे गंगा का जलस्तर बढ़ रहा है लोगों की समस्याइं बढ़ रही है जलस्तर बढ़ने से बाढ़ का पानी अम महलों में जाने लगा है निउस 18 की टीम ने गंगा से 60 कॉलोनीज में पानी का जायजा लिया लगभग 3 फिट तक यहाँ पानी नज़र आया पानी से गिरे महले के लोग नाओ के जरिये आवा जाही करने को मचबूर है वही जलस्तर बढ़ने से लोगों के चेहरे पर शिकन साफ़तोर पर देखी जा सकती है करने के लिए कुछ माहिला है और पुरुष मौजूद है हम उनसे बात करते कहां जा रही है कैसे जाती है यहां से कितनी दिक्कत हो रही बाढ़ गए रहे तो पानी पड़त है और पानी पड़त है बूड़त है क्या दिक्ता दो रही है बाढ़ गए बाढ़ गए बाढ़ गए बाढ़ गए आपकी फसल डूबी है बहराइच में बहने वाली सर्यू नदियक वा जलस्तर कम होने के बाद अब कटान शुरू हो चुका है जिली की चार तहसीलों मोतीपुरा, नानपारा, महसी और कैसरगंच के दरजनों गाओं में एक अटाम तेज हो गया है अभी तक जिले में 50 से ज़ादा पक्के मकान नदी में समा चुके हैं वहीं अगर नानपारा तहसील की बात करें तो यहां एक साथ 16 घर नदी में समा गए लोगों का कहना है कि खेती की जमीन तो पहले ही कट चुकी है और जो भी थोड़ी सी जमीन बची है उसमें अब पानी भरा हुआ है रहने के लिए भी जगा नहीं बची है रुकेंगे ब्रेक के लिए खबरे लगता जानी है